नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन चैनल पे। दोस्तों आज की क्लास में हम 17 नवंबर के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर पर डिस्कस करने वाले हैं, तो प्लीज़ आप पूरा वीडियो ध्यान से जरूर देखिएगा। अगर आप नए हैं तो दोस्तों प्लीज़ आप चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें। फेसबुक और टेलीग्राम पर दोस्तों आप हमसे जुड़ जाइएगा, हम यहाँ पे रोजाना महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं और क्लास से जो नोट्स, पीडीएफ और अन्य तरह के वीडियोस आपको इंस्टा मोजे पर मिल जाएंगे, आप यहाँ पे जाके उसे खरीद सकते हैं। चलिए दोस्तों सबसे पहले हम कल का सवाल देख लेते हैं। कल वीडियो के अंत में मैंने आपसे एक सवाल पूछा था जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना होता है। तो कल का सवाल था, भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र 2018 18 नवंबर को शुरू होगा? ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था और इसका सही जवाब है भारत और रूस के बीच ये अभ्यास होता है। देखिए इसको आपको रट्टा मारने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। इंद्र अगर आप लिखे लिखेंगे तो I N D से बन जाता है भारत, इंडिया, और आर ए से हो जाएगा रशिया, ठीक है। तो इंडिया और रशिया के बीच होता है इंद्र 2018, ठीक है। इंद्र इस अभ्यास का नाम है, 2018 में हो हो रहा है इसलिए इंद्र 2018 हो गया। तो भारत और रूस के बीच ये होता है और आप सभी ने इसका सही जवाब दिया है। तो दोस्तों इसी तरह पूरा ध्यान से देखा करिए, वीडियो के अंत में हम हमेशा आपसे एक सवाल पूछते हैं, उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दिया करिए। साथ ही दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक ज़रूर किया करिए। चलिए इसके बारे में हम थोड़ा सा रिविज़न कर लेते हैं कि इसका उद्देश्य क्या था। उग्रवाद से निपटने के लिए भारत और रूस के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र 2018 बबीना छावनी स्थित बबीना फील्ड फायरिंग रेंज में 18 नवंबर 2018 को शुरू होगा। तो ये सारी चीज़ आपको याद रखनी थी और इसके बारे में अगर आप अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो प्लीज़ आप पिछला क्लास जाकर अलग से एक बार और देख लीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य को आधिकारिक उपयोग के लिए नए प्रतीक चिन्ह मिल गया है? तो आपको ये बताना है किस राज्य को मिला है नया प्रतीक चिन्ह, तो ये मिला है आंध्र प्रदेश को। तो चलिए देखते हैं आगे हम कि ये प्रतीक चिन्ह दिखता कैसे है, इसका क्या नाम है और किससे प्रेरित है और जो भी महत्वपूर्ण तथ्य इस क्वेश्चन से जुड़े हुए हैं। 2014 में हुए आंध्र प्रदेश के विभाजन के चार साल बाद राज्य ने आधिकारिक उपयोग के लिए नए प्रतीक का चयन किया है। तो देखिए 2014 में आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दो अलग अलग राज्य में बटे थे, तो चार साल बाद ऐसा हुआ कि आंध्र प्रदेश एक अपना नया प्रतीक चिन्ह चुना है। अमरावती स्कूल ऑफ आर्ट्स से ये प्रेरित है। राज्य के प्रतीक में धम्म चक्का, जिसे हम धर्म चक्का भी कहते हैं या इसे the wheel of law के नाम से भी जानते हैं, ये शामिल है। यहाँ पे इमेज में आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो ये है धम्म चक्का और यहाँ पे ये जो प्रतीक चिन्ह कैसे डिज़ाइन किया हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हैं। 2014 में आंध्र प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2014 के प्रावधानों के अनुसार आंध्र प्रदेश को तेलंगाना और अवशिष्ट आंध्र प्रदेश राज्य में विभाजित किया गया था। इसे तेलंगाना अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है। अब ये जो मैं बताने जा रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है।
इस अधिनियम में दोनों राज्यों की सीमाओं को परिभाषित किया था और हैदराबाद को तेलंगाना राज्य की स्थायी राजधानी और आंध्र प्रदेश की अस्थायी राजधानी के रूप में प्रस्तुत किया था। तो देखिए, हैदराबाद जो है अब तेलंगाना की स्थायी राजधानी। चलिए मैं आपको अच्छे से डिटेल में आपको ये चीज़ बता देता हूँ, थोड़ा सा हम मैप में देख लेते हैं। तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश है अभी, और पहले क्या होता था 2014 से पहले ये कंप्लीट आंध्र प्रदेश इतना था, ठीक है। अब 2014 में तेलंगाना जो है आंध्र प्रदेश से टूट गया, कब? 2014 में। अब हैदराबाद यहाँ पर था, ठीक है, चूँकि तेलंगाना के भूभाग में हैदराबाद था इसलिए उसको प्रॉपर मतलब परमानेंट किसे दे दिया गया है, अभी है तेलंगाना को दे दिया है। तो हैदराबाद तेलंगाना की राजधानी है, लेकिन अभी फ़िलहाल ऐसा है कि आंध्र प्रदेश की राजधानी भी हैदराबाद है। तो कोई भी नया राज्य बनता है तो उसे थोड़ा टाइम दिया जाता है ताकि वो अपनी राजधानी अच्छे से बना सके। तो इसे 10 साल का टाइम दिया है, मतलब 2024 तक हैदराबाद जो है सम्मिलित रूप से इन दोनों राज्य का राजधानी रहेगा और आंध्र प्रदेश जो है अमरावती को नई राजधानी बनाएगी 2024 के आसपास। तो अभी आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद जरूर है, लेकिन बाद में अमरावती हो जाएगी। तो ये कैसे होगी ये सारी चीज़ मैं आपको बता दिया हूँ, ये आपको याद रखना है। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं एन चंद्रबाबू नायडू। भाषाई आधार पर गठित ये पहला राज्य काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मैं आपको ये कई बार बता चुका हूँ। बार बार जब भी कोशिश कीजिएगा ये चीज़ें जो आप रिवाइज़ करते रहो, जब जब आप रिवाइज़ करते हो वो आपको कंठस्थ हो जाती है। तो इसे आपको याद रखना है। भाषाई आधार पर गठित पहला राज्य आंध्र प्रदेश 1953 में। भारत का दूसरा सबसे बड़ा तट रॉयल सीमा इसका नाम है, जो कि आंध्र प्रदेश में है। तो यहाँ पर है, जबकि सबसे बड़ा तट कहाँ पर है? गुजरात में। शास्त्रीय नृत्य अर्थात क्लासिकल डांस कौन सा है आंध्र प्रदेश में फेमस? कुचिपुड़ी। बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है आंध्र प्रदेश में? शेषाचलम। टाइगर रिजर्व कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है नागार्जुन सागर। और इसके नाम पर नागार्जुन सागर परियोजना भी है, जो कि कौन सी नदी पर है ये पूछी जाती है। तो ये है कृष्णा नदी पर। तंबाकू अनुसंधान केंद्र राजमुंद्री में है। श्री श्रीहरिकोटा द्वीप जहाँ से इसरो मैक्सिमम अपना जो है रॉकेट लॉन्च करता है, तो ये है आंध्र प्रदेश में। कुडप्पा चट्टान जो है आंध्र प्रदेश के कुडप्पा जिले कर जिले के नाम पर कुडप्पा चट्टान के नाम से फेमस है। तो इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपको इससे मिल जाती है और ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट भी से आपको याद रखना है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान पर हाल ही में दूसरे मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया गया? तो दोस्तों कहाँ पर किया गया? औरंगाबाद में। चलिए इसको हम आगे देखते हैं कि पहला मेगा फूड पार्क कहाँ उद्घाटन किया गया था। अभी तीसरे मेगा फूड पार्क का उद्घाटन होने की भी बात चल रही है और औरंगाबाद कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। तो चलिए इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में दूसरे मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया गया। इसकी लागत लगभग एक सौ चौबीस पाँच दो करोड़ रुपए है। इससे पच्चीस हज़ार किसानों को लाभ मिलेगा। पहला मेगा फूड पार्क कहाँ पे है? तो राज्य में पहले फूड पार्क का उद्घाटन 1 मार्च 18 को सतारा जिले में किया गया था। तो सतारा में पहला हो गया, दूसरा हो गया औरंगाबाद में, और अभी मंत्रालय ने महाराष्ट्र में तीसरे मेगा फूड पार्क के गठन को भी मंजूरी दे दी है। तो इतनी सारी इन्फॉर्मेशन को आपको ध्यान में रखना है। अब आगे बढ़ते हैं, आज का तीसरा प्रश्न हम देखते हैं। तीसरा प्रश्न ये है कि हाल में कब अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस मनाया गया? तो दोस्तों प्रतिवर्ष 16 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस मनाया जाता है, अर्थात इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस। कब मनाया जाता है? 16 नवंबर को। तो ये आपको ध्यान में रखना है। 1996 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों को 16 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस का निरीक्षण करने के लिए आमंत्रित किया था। तो संयुक्त राष्ट्र ने यह निर्णय लिया कि 16 नवंबर को हम अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस अर्थात इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस के रूप में मनाएंगे। संयुक्त राष्ट्र सहिष्णुता वर्ष और महात्मा गांधी के जन्म की 125वीं वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए सहिष्णुता और अहिंसा को बढ़ावा देने के लिए एक पुरस्कार का भी गठन किया। तो 2018 के लिए किसे इस पुरस्कार से नवाजा जाएगा, आप नाम यहाँ पर पढ़ सकते हैं, मैं हाईलाइटेड कर दिया हूँ। तो ये इनको जो है ये पुरस्कार दिया जाएगा, इनको आप ध्यान में रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, आगे हम देखते हैं कि संयुक्त राष्ट्र के संदर्भ में जो भी इंफॉर्मेशन महत्वपूर्ण है उसको हम देख लेते हैं। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में, ठीक है, यूएसए में न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। एंटोनियो गुतेरेस जो है यहाँ के महासचिव हैं, कहाँ के? संयुक्त राष्ट्र के। और यह कहाँ के हैं? तो ये पुर्तगाल से हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा जा चुका है कि एंटोनियो गुतेरेस कौन से देश से हैं, तो ये पुर्तगाल से हैं। अब आगे बढ़ते हैं, इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, विश्व सहिष्णुता शिखर सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो इस सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? दुबई में किया गया। चलिए इसके बारे में और जानकारी ले लेते हैं। दुबई संयुक्त अरब अमीरात में विश्व सहिष्णुता सम्मेलन को चिन्हित करने के लिए दो दिवसीय शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया और इस सम्मेलन का जो थीम है, विषय है, वो आप याद रख सकते हैं। ये इतना लंबा चौड़ा इसका थीम है, विषय है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। आज का पांचवा प्रश्न है, हाल ही में दिल्ली पुलिस द्वारा पुलिस कर्मियों को तकनीकी प्रशिक्षण देने के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की गई? तो किस पोर्टल की शुरुआत की गई? निपुण पोर्टल की शुरुआत की गई है। तो चलिए इसके संदर्भ में जो भी महत्वपूर्ण तथ्य है उसको भी हम एक नज़र देख लेते हैं। दिल्ली पुलिस ने e learning portal Nipun launch की है। दिल्ली पुलिस आयुक्त अमूल्या पटनायक ने पुलिस बल के ई लर्निंग पोर्टल निपुण और ट्रेनिंग डिवीजन वेबसाइट की शुरुआत की। वेबसाइट के माध्यम से दिल्ली पुलिस अपने कर्मियों को सेवा प्रशिक्षण देने में उन्नत प्रौद्योगिकी का उपयोग कर सकेंगी। ई लर्निंग पोर्टल का उद्देश्य क्षेत्र में विशेषज्ञों द्वारा डिजाइन किए गए विशेष पाठ्यक्रमों के माध्यम से ऑनलाइन प्रशिक्षण और जानकारी देना है। तो ये सारी चीज़ें अगर ऑनलाइन हो जाए ताकि जो है सारी चीज़ें आसानी से और जल्दी जल्दी हो, इसलिए किया जा रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। छठा प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र बाल निधि भारत, जिसे हम यूनिसेफ के नाम से जानते हैं, ने किसे भारत की पहली युवा राजदूत नियुक्त किया है? तो किसे किया गया? हिमा दास को किया गया है, ठीक है। इसके बारे में भी हम जो भी इंफॉर्मेशन उसको देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र बाल निधि भारत यूनिसेफ ने एशियाई खेलों की स्वर्ण पदक विजेता हिमा दास को भारत की पहली युवा राजदूत नियुक्त किया है। हाल ही में हिमा ने जकार्ता, इंडोनेशिया में 2018 एशियाई खेलों में महिलाओं के four into four hundred metre relay स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था। यूनिसेफ का जो फुल फॉर्म इसको हम देख लेते हैं, United Nations International Children's Emergency Fund, तो ये है यूनिसेफ। यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। हिमा दास, जिन्हें ढिंग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है, असम राज्य से एक भारतीय स्प्रिंट धावक है। तो हिमा दास को एक और उपनाम से जाना जाता है, किसे, किस नाम से? ढिंग एक्सप्रेस के नाम से। अब आगे बढ़ते हैं, आज का सातवां प्रश्न देखते हैं। सातवां प्रश्न है, हाल ही में किस पत्रकार ने राजा राम मोहन राय पुरस्कार प्राप्त किया? तो किसने प्राप्त किया? एन राम ने ये पुरस्कार प्राप्त किया। अनुभवी पत्रकार एन राम ने राजा राम मोहन राय पुरस्कार प्राप्त किया। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने नई दिल्ली में राष्ट्रीय प्रेस दिवस, तो अब यहाँ पे आपको एक और जानकारी मिल जाता है कि राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब होता है। ये भी होता है 16 नवंबर को। तो 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस के समारोह का उद्घाटन किया। इस अवसर पर पत्रकारिता पत्रकारिता में उत्कृष्ट उत्कृष्टता के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार के विजेताओं को सम्मानित किया गया। तो इसके इस दिन ही इसको जो है सम्मानित किया गया। प्रसिद्ध पत्रकार और हिंदू प्रकाशन समूह के अध्यक्ष एन राम को प्रतिष्ठित राजा राममोहन राय पुरस्कार श्रेणी के तहत चुना गया। अब आगे बढ़ते हैं, आज का आठवां प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारत के गणतंत्र दिवस 2019 समारोह के मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है? तो किसे आमंत्रित किया गया है? साइरिल रामफोसा को आमंत्रित किया गया है। और ये कहाँ के राष्ट्रपति हैं? ये दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं। तो दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति साइरिल रामफोसा भारत के गणतंत्र दिवस 2019 समारोह के मुख्य अतिथि होंगे। साइरिल रामफोसा भारत की गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होने वाले दूसरे दक्षिणी अफ्रीका नेता होंगे। उनसे पहले 1995 में नेल्सन मंडेला भारत की गणतंत्र दिवस में शामिल हुए थे। तो काफ़ी लंबे समय बाद कोई दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति दोबारा शामिल होने जा रहे हैं। आमतौर पर भारत के गणतंत्र दिवस पर सामरिक रूप से महत्वपूर्ण देशों के राष्ट्राध्यक्षों को मुख्य अतिथि के तौर पर बुलाया जाता है, तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है। अब आगे बढ़ते हैं, आज का नौवां प्रश्न देखते हैं। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से उस भारतीय महिला खिलाड़ी का नाम बताइए जो टी ट्वेंटी मुकाबले में किसी भी पुरुष क्रिकेट खिलाड़ी से अधिक रन बना चुकी है। तो टी ट्वेंटी में पुरुषों के कंपेयर में भी अधिक रन इन्हों किन्होंने बनाए ये आपको बताना है। तो किसने बनाया? मिताली राज ने ये कारनामा कर दिखाया। चलिए इसके बारे में भी और इन्फॉर्मेशन लेते हैं। भारतीय महिला खिलाड़ी मिताली राज, यहाँ पे इमेज में आपको दिख जाएगा। मिताली राज अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी में रन बनाने के मामले में विश्व के किसी भी पुरुष खिलाड़ी से आगे निकल गए हैं। उन्होंने गुरुवार को आयरलैंड के खिलाफ इक्यावन रन बनाकर सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी रन वाले पुरुष खिलाड़ी न्यूजीलैंड के मार्टिन गप्टिल का जो है रिकॉर्ड तोड़ दिया है। तो मार्टिन गप्टिल का ये कितना रिकॉर्ड था? दो हज़ार दो सौ इकहत्तर का रिकॉर्ड था, तो इनको इन्होंने तोड़ दिया है। आगे बढ़ते हैं, आज का आखिरी प्रश्न देखते हैं। आज का दसवां प्रश्न है, हाल ही में ग्लोबल कैंसर ऑब्जर्वेटरी द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले छह वर्षों में भारत में कैंसर के मामले में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई? तो कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई? पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई। और कल की क्लास में मैंने आपको बताया था कि भारत ने यूके के साथ कैंसर के आ, सस्ते इलाज के लिए एक समझौता किया है, ठीक है। तो इसी कारण किया है कि भारत में जो है कैंसर से इतने लोग जो है मर रहे हैं, इसलिए ये किया गया है। तो चलिए इसके बाद और इन्फॉर्मेशन लेते हैं। ग्लोबल कैंसर ऑब्जर्वेटरी द्वारा हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार भारत में पिछले छः वर्षों में पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत की वृद्धि हुई। तो ये आंकड़ा महत्वपूर्ण है, इसे आप याद रखिएगा। ग्लोबल कैंसर ऑब्जर्वेटरी द्वारा हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार भारत में भारी वृद्धि हुई है। यह आंकड़ा जो है 2012 से 18 तक के हैं। इन आंकड़ों के अनुसार 2018 में लगभग ग्यारह दशमलव पाँच सात लाख कैंसर के मामले दर्ज किए गए हैं, जो कि 12 में दर्ज 10 लाख मामले की तुलना में पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत अधिक है। तो 12 में कितना हुआ था और अभी कितना हुआ है, इस तरह से कंपेयर करके जो ग्रोथ हुआ है उसको आपको याद रखना है, पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत अधिक है। कुछ अन्य महत्वपूर्ण समाचार हम देख लेते हैं। इंडस इंड बैंक ने हाल ही में भारत का पहला बटन वाला इंटरेक्टिव क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। इस कार्ड का क्या नाम होगा? IndusInd bank next credit card इसका नाम रखा गया है। बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट ने हाल ही में सिद्धार्थ तिवारी को एशिया व प्रशांत क्षेत्र का मुख्य प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है। भारतीय हिमालयी क्षेत्र के सतत विकास को सुनिश्चित करने के लिए नीति आयोग ने हिमालयी राज्य क्षेत्रीय परिषद का गठन किया है। पंकज आडवाणी ने 15 नवंबर को 150 प्रारूप में अपना लगातार तीसरा आईबीएसएफ बिलियर्ड्स खिताब जीता है। तो बिलियर्ड्स खिताब किसने जीता है? पंकज आडवाणी ने जीत लिया है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व ऑलराउंडर जॉन हेस्टिंग्स ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सेवानिवृत्त होने की घोषणा कर दी, मतलब संन्यास लेने की इन्होंने घोषणा कर दी है। तो इन सारी चीज़ों को भी आपको ध्यान में रखना है, याद रखना है। अब आज का सवाल जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है वो ये है कि जी सेवन देशों में कौन सा पहला देश है जिसके केंद्रीय बैंक की संपत्ति देश की पूरी अर्थव्यवस्था से भी अधिक हो गई। तो ये सारे आपके ऑप्शन हैं। अगर आपको इस बैंक का नाम याद है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में उसका नाम भी टाइप कर दीजिएगा, मैं सारे कमेंट देखता रहता हूँ तो वो ज़रूर मैं देखूंगा। तो प्लीज़ इस कमेंट बॉक्स में इसका जवाब आप ज़रूर दीजिएगा। अगर अगर आपको ये क्लास पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल Subscribe नहीं किया है तो चैनल को भी आप Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।